नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों UP NHM 17,000 plus post waiting list application format कैसे लिखें, सभी अभ्यर्थी इस फॉर्म को लिखकर अपने साथ लेकर आएँ। दोस्तों धरना प्रदर्शन, महाधरना प्रदर्शन होगा शांतिपूर्वक 2 जुलाई दिन मंगलवार, समय प्रातः 10 बजे। ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यर्थी पहुंचिए दोस्तों, संख्या बल ज़्यादा रहेगी तो हमारी सुनवाई अच्छी होगी। सबसे पहले वीडियो को एक लाइक करिएगा, चैनल पर नए तो दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। खासकर मैं यही कहूँगा कि महिला जो है ज़्यादा करके आएँ, महिलाएं अगर ज़्यादा रहेंगी संख्या बल में तो हमारी बात सुनी जाएगी। मैं आप लोग को एक बार फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ, जितनी भी बहनें हैं, anm बहनें, स्टाफ नर्स बहनें आसपास के ज़िले की हैं, अगर आप लोगों को नौकरी चाहिए तो आप लोग ज़रूर आइए। UP NHM office Burlington चौराहे के पास है दोस्तों। मैंने आप लोगों को लोकेशन भी शेयर कर दिया है, आप किसी से पूछ लीजिएगा। उत्तर प्रदेश पुलिस प्रोन्नति बोर्ड कहाँ पर है, वो उसी के बगल में ही है दोस्तों। मैं भी आप लोगों के साथ रहूँगा उस दिन। और जो एप्लीकेशन है कैसे लिखना है, आप लोग सभी लोग जितने अभ्यर्थी पहुंचेंगे सभी लोग A4 size paper पर जैसे मैंने लिखा है सेम यही उतार देंगे। और वही उतारने के बाद जो है अपना नाम, पता, मोबाइल नंबर, दिनांक सब डालेंगे। जिनको अच्छे से और आ रहा है जैसे मैंने लिखा है, अगर उससे भी अच्छा आ रहा है तो वो जो है और भी अच्छा लिख के आएंगे। लेकिन जो फॉर्मेट मैंने लिखा है बहुत सोच समझ के लिखा है दोस्तों, उसको ज़रूर आप लोग एक बार पढ़िए और कोई गलती हो तो उसको सुधार कर लीजिएगा आप अपने जो है एप्लीकेशन फॉर्मेट में। चलिए दोस्तों, कौन सा फॉर्मेट है मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ। देखिए दोस्तों, यह रेफरेंस नंबर आपका यही है। पहले आपको सेम यही लिखना है, रेफरेंस एडवर्टाइजमेंट नंबर 642/SPMU/NHM/2022-23 6200, विज्ञापन तिथि 26/11/2022, सेवा में डायरेक्टर UP NHM Lucknow Uttar Pradesh. विषय में आपको लिखना है दोस्तों 17,000 प्लस पोस्ट वेटिंग लिस्ट जिला आवंटन जारी कराने के संबंध में। किस किस पोस्ट के लिए? ANM, pharmacist, allopathy, lab technician और स्टाफ नर्स। उसके बाद दोस्तों ऐसे लिखना है, महोदय उपर्युक्त विषय के संबंध में अवगत कराना है कि 17,291 पदों पर भर्ती परीक्षा कंप्यूटर बेस्ड हुआ था CBT। ANM pharmacist lab technician की जो परीक्षा हुई थी 27, 28 और 29 दिसंबर 2022 को हुई थी और स्टाफ नर्स की परीक्षा 18, 19, 20 जनवरी 2023 को संपन्न हुई थी, जिसका रिजल्ट 8 नवंबर 2023 को anm staff nurse और लैब टेक्नीशियन का और ANM pharmacist lab technician का 8 नवंबर 2023 को जारी हुआ और 3 जनवरी 2024 को स्टाफ नर्स का जारी किया गया, जिसमें फ्रेश लिस्ट में सभी अभ्यर्थियों की नियुक्ति हो गई है और शेष कुछ सीटें अभी भी बची हुई हैं।
जिसको वेटिंग लिस्ट के अभ्यर्थी से भरा जाना सुनिश्चित किया गया है। अतः श्रीमान जी से निवेदन है कि वेटिंग लिस्ट वाले अभ्यर्थियों का जिला आवंटन जल्द से जल्द जारी करने की कृपा करें, क्योंकि हमारे भविष्य का सवाल है दोस्तों। उसके बाद आप यहाँ पर दिनांक डाल देंगे, फिर यहाँ पर धन्यवाद लिखिएगा, भावोदय में लिखिएगा, जैसे मैंने लिखा है विवेक, जो पुरुष अभ्यर्थी हैं अपना नाम लिखेंगे, महिला अभ्यर्थी अपना नाम लिखेंगे। जैसे मैंने एग्जाम्पल के तौर पे विवेक और साधना लिखा है और साथ में लिखा हूँ UP NHM अभ्यर्थी बलिया उत्तर प्रदेश। मोबाइल नंबर आप अपना यहाँ डालेंगे और इसको लिखने के बाद A4 size paper जो है दोस्तों, ये लिखने के बाद आपका जो ओरिजिनल है ये जमा हो जाएगा और इसकी एक फ़ोटोकॉपी आपको रिसीविंग डेट बाय डेट के हिसाब से दी जाएगी। तो जितने भी अभ्यर्थी हैं दोस्तों, सभी लोग इस फॉर्मेट को ऐसे सेम लिखें। अगर इससे भी अच्छा अगर आप लिख पाते हैं तो अति उत्तम, लेकिन जो मैंने फॉर्मेट लिखा है एक बार सभी लोग ज़रूर लिखें और कमेंट में यस लिखें दोस्तों। अगर आप लोग साथ नहीं देंगे तो फिर भर्ती यह नहीं हो पाएगी और ऐसे लटकी की लटकी रह जाएगी, क्योंकि आप लोग देख रहे हैं इसका नोटिफिकेशन आया था 26 नवंबर 2022 और आपका समय चल रहा है इस समय जून 2024। तो दोस्तों बहुत समय हो गया है, नियर अबाउट अगर देखा जाए तो काफ़ी साल से यह भर्ती, वो भी संविदा की भर्ती है दोस्तों, वो भी परमानेंट नहीं है। बहुत से अभ्यर्थी आस लगा के बैठे हैं जिनके जो है वेटिंग लिस्ट में हैं और स्वाभाविक दोस्तों जिन अभ्यर्थियों के वेटिंग लिस्ट में नाम हैं सभी का जिला आवंटन जारी करना चाहिए, जिससे जो है डीवी हो सके और जल्द से जल्द नियुक्ति पत्र इन अभ्यर्थियों को मिला जाए और आगे जो भी पद खाली हैं उसको चाहे परमानेंट निकालें, चाहे आप जो है संविदा के आधार पर निकालें। तो दोस्तों जो मेरे समझ में आया मैं आप लोगों को बता दिया हूँ। आप लोग सभी लोग इसको लिख कर लेकर आइएगा और बारी बारी से वहाँ पर रिसीविंग दीजिएगा। देखिए दोस्तों इसका क्या फ़र्क पड़ेगा, बहुत बढ़िया फ़र्क पड़ेगा, आपको मैं बता रहा हूँ। और मैं भी आप लोगों के साथ उस दिन रहूँगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा दोस्तों, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और एक लाइक करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।